आम आजने आए नमहा आम आविराए नमहा आम हनुमते नमहा आम सर्दुखराए नमहा आम शीराम आए नमहा बगवान शीराम, एम शीराम सेवक šीहन माझे मानजी माराच के शीचर्णों में नमन करके, वंदन करके, प्रणाम करके, धोग दे कर आज के शुब दिन के शुब वेला को हम प्राइरम करते हैं जैजैई शीराम, जैजैई शीराम फॉस्ट इंडिया न्यूज राजस्तान के विशेश्यू गुडलक टिप्स के सभी दाश्कों का मैं राज्यो तिशी पंडित्म के शास्ती हार्दी के मिननन करता हूं स्वागत करता हूं आप सभी दाश्कों के उपर भगवान शीहरी का, मा लक्ष्मी का, मा बगला मुखी का, राम जी माराज का, हन्मान जी माराज का, आशिरवाद और कपैदस्टी हमेशा बनी रहे, आप सभी का कल्यार हो आज आपके पसंदी दाश्यो गुडलक टिप्स में हम बात करेंगी हमारा नमबर आपकी टीवी स्कीन में फ्लेश हो रहा है, तो चली शो की शुरुआत करते हैं आज के शुप सयोग के साथ में, ग्रागोचर से जुड़ी जानकारी हो, विवरत उपास से जुड़ी जानकारी हो, आपकी समस्याओं का निशुलक लाइफ समधान करने की बात ह सिर्फ और सिर्फ आपके पसंदिदा निउस चैनल, पॉस्ट इडिया निउस चैनल, राजस्तान के आपके पसंदिदा शो गुड़ लख टिप्स में पिछले दस वर्ष से लगातार किया जा रहा है, चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं आज का शुप सयोग। मनाई जाईगी। मने शहर से उत्तरदिशा की तरफ यात्रा प्रारंब कर रहे हैं, तो उस यात्रा को सवल बनाने के लिए घर से निकलते समय थोड़ा सा गुड़ खा कर डिकलेगा, आपकी यात्रा निर्विग निरूप से संपन होगी। जानते हैं आज के शुप चोग्रिया मोरत। करते हैं आज के दैनिक राशी फल की, तो क्या कहती है आज तकदीर आपकी, किसमत आपकी, कैसी रहेगी ग्रहों की चाल, सितारों की चाल, आज की दिन को शुप बनाने के लिए आपको क्या करना है आपकी राशी के अनुसार, तो जल्दी से कागज कलम लेकर बैढ़ जाई लिखते जाएए समस्ते जाएए शुरुवात करते हैं मेश राशी से मेश राशी वाले हमारे दशक तकदीर कहती है सितारे कहते हैं क्या कहते है माराज आज आपका दिन सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ में है इसे अच्छा बनाने के लिए आज आपको किसी से उमीद नहीं करनी है दिन अच्छा बनाएं तो आप स्वेम बनाएं और दिन खराब करेंगे तो आप स्वेम करेंगे कोई दूसरा आके आपका दिन अच्छा नहीं बनाएगा समय की नजाकत को समझने का प्रयास कीजिएगा समधान क्या रहेगा हनमान मंदिर में बूंदी का प्रशाद चड़ाईएगा दिन अच्छा गुजरेगा बात करते हैं व्रशव राशी की व्रशव राशी वाले हमारे दशक तकदीर कहती है सितारे कहते है क्या कहते हैं माराज कि आज वर्किंग सेक्टर में स्ट्रेस बना रहेगा टेंशन बनी रहेगी फिकर बनी रहेगी परिशानिय बनी रहेगी ध्यान रखें कि तनाव से केवल समस्या ही जनम लेती है समधान नहीं इसलिए क्या करे माराज? खुद को रिलेक्स करकने का प्रयास करें स्ट्रेस फ्री होकर काम करें समयदान क्या रहेगा? हन्मान जी माराज के चड़नों का सिंदूर अपनी नाभी पर लगा के दिन की शुरुवात कीजिएगा दिन अच्छा गुजरेगा बात करते हैं मिथुन राशी की मिथुन राशी वाले हमारे दशक, तकदीर कहती हैं, सितारे कहते हैं क्या कहते है माराज? कि आज लाइफ की उल्जने, जीवन की उल्जने, केरियर की उल्जने सुलस्ती भी दिखाई देंगी प्राब्लम्स का सॉलूशन मिलतावा दिखाई देगा और क्या तडपते मन को सकून मिलेगा बेचेन मन को शांती मिलेगी वराज की शाम दोस्तों के साथ बीतेगी समयधान क्या रहेगा? हनमान मंदिर में गुलाप की पुश्पो की माला हरपन कीजिएगा दिन अच्छा गुजरेगा को रहे गुजरे? रात में देखो पेटा आक्षे जहां तक आपकी जनम कुळी का सवाल है दो समस्या हैं इसके अंदर एक तो आपकी जनम कुळी में विवाग के घर का और नोक्री के घर का वेपार के घर का स्वामी बुद कुली में नीच राशी का है कोई भी ग्रह नीच राशी का होता है तो कभी भी शुब परिणाम नहीं देता है नीच मतलब शब्दी खराब है तो आपके दांपत्ते जीवन का स्वामी और आपके नोक्री वेपार का स्वामी बुद्ध नीच राशी का है उपर से आपको 18 साल की राहू की मादशा खतम हुई है और अब आपको गुरू की मादशा शुरू हुई आपके जीवन का सरुसेस्ट समय लेकिन कभी भी कोई भी दशा अपनी अंतर दशा में उतना शुब परिणाम नहीं देती जितना देना चाहिए तो गुरू की मादशा में गुरू का अंतर जनवरी 2025 तक रहेगा उसके बाद में आपके जीवन में भारी परिवर्टन आएगा सूर्य आपकी कुल्ली में उच्च राशी का है शनी स्वा राशी का है चंदर्मा उच्च राशी का है आप अपना स्वेम का काम कर सकते हैं बिजनेस कर सकते हैं लेकिन चुकी गुरू नीच राशी का है उसको शांत करना है तो कैसे करें सवा पांच रती का पीला पुखराज, इंडेक्स फिंगर के अंदर, अंगुठे के पास वाली फिंगर में, यलो गोल्ड के अंदर धारन कर लें, बुधवार का फास्ट करना शुरू कर दे, वरत करें, बुधवार को गव सेवा करें, हरी सब्जियों का दान करना है, हरी सब जी खानी नहीं है, इतना सा आप उपाय करें, निशित तोर पर आपके जीवन में सफलता आपके कदमों को चूमेगी, राहूल जी भरतपूर से जुड़े में आपका भी प्रश्च पूचिए राहूल जी, थोड़ा तेज बोलेंगे, हाँ राहूल जी, भरतपूर से बोल 3 जुलाई, 30-30 जुलाई 1991, 3-0 या 3, 30-30 जुलाई, 30-30 जुलाई 1991, समय, समय दुपेर 12 बचके 40 मिनट, हाँ, क्या पूचना है, उतके शादी के बारे में बात करना चाता हूँ, जहां भी बात बंकिया ब्रेक हो जाती है, देखिए, जहां तक मैं समझ पा रहा हूँ, शायद मैंने जो समझा है, आपके 30 जुलाई, 3-0, 30 जुलाई मैंने समझा है, अगर गलत हो तो आप वापिस आर, नेक्स टाइम कॉल कर लीजेगा, 30 जुलाई मैं आपकी बच्ची की बेहन की जनम कॉली में, अभी जुलाई 2023 से बुद्ध की मादशा शुरू हुई है, इसके जीवन का सरुसेस्र समय, 19 साल की शनी की मादशा खतम होके बुद्ध की मादशा शुरू हुई है, हमारे इसाब से, इसके विवा का जो योग बन अगले वर्ष, 16 जनवरी दोजार चोईस से, 11 जून दोजार चोईस के मध्धे में इसका विवा हो जाएगा, अच्छे घर में जाएगी, इसके कुंडली में गुरू उच्च राशी का है, शनी स्वा राशी का है, भगवान करता है कि दुरगटना से देरी भली, तो मैं ज जो करता हूं तेरे अच्छे के लिए करता हूं, एक तो तुरंद प्रभाव से, एक पन्ना रत ने इसको सीधे हाथ में सबसे छोटे उंगली में पहना दे सवा पांच रती का सोने के अंदर, और उसके साथ साथ में हरे कपड़े खूब पहने, हरी सबजी खूब खाये, हर बनाईएगा, आगले छे महीनों में इसका विवा होने जा रहा है, हमारा पूरा आश्रवाद आपकी बहन के साथ है, हिम्मज जी उद्यपूर से जुड़े में आपका प्रश्र पूछिए हिम्मज जी, नमस्कार गुरु जी, नमस्कार, गुरु जी में किरा था, हम दोनों पती बननी है, हमारा बीच में आपस में बहुत जगड़ा होता है, तो कोई आप उपाए, बताएं इस अरकुंडी देखे हम दोनों का, बताएं कुंडी है, हाँ, जिसे मेरा जिनम तारिख है, अठाइ इस मई 1982, रात को 11 बच्के 25 मिनट, और वाइफ का है 21 अगस्ट 1984, वापिस बोलें, वाइफ का है 21 अगस्ट 1984, 21, 1984 समय, 11 बच्के 40 मिनट सुगे का, 11 बच्के 40 मिनट, देखे बेटा, हिमत, जहां तक आपकी दोनों की जनम कुली का सवाल है, एक कावत है, मन के जीते जीत, मन के हारे हार, आपकी जनम कुली में वैसे गुण नहीं मिलते थे, 36 वैसे 12 ही गुण मिलते थे, डिवोर्स का किसी तरह का योग नहीं है, चंद्रमा की मादशा आपको चल रही है, और गुरू की मादशा आपको पत्नी को चल रही है, घर में पित्रों के नाम का देशी घी का दीपक ने मित रूप से जलाए आपके पत्नी के सिराने के नीचे कपूर की ठीकिया रखें और अपने खुद के सिराने के नीचे मांग में भढ़ने वाला सिंदूर सुबह उटके सिनान करके आपकी पतनी को वो जो सिंदूर है वो अपने मांग में भढ़ना है और कपूर को बैड्रूम में जिलाना है चालिस दिन ये उपाय कीजिएगा निशित और पे लाप्रप्त होगा आपकी जनमकुली में एक भाग्यस्तान में शनी मंगल का कंजेक्शन है शनी मंगल जब साथ होता है तो विवाहिक सुख में कमी कर देता है योग अचारे के निर्देशन में शनी मंगल की विदिवत शान्ती कराईए चांदी पहन के रहिए आप थोड़ा सा चांदी का ब्रेसलेट चांदी की चैन पहन के रहिए मेरे अनुसार सब चीजे ठीक हो जाएंगी देर विल बी लट अफ पॉजिटिव चेंजेज घर में नीमित रूप से पितरों का दीपक जला आईए और मैताजी से प्रार्थना करेंगे आप दोनों का दामपत्य जी वनसुक में बना रही विनोज जी आगरा से जुड़े में आपका भी प्रश्ट पूछे विनोज जी वापिस बोलें 13 अगस्त 19 से चालिस 13 अगस्त 19 से चालिस 10 बच्टर 47 मिनट पाते काल 10 बच्ट के 47 मिनट मैं बस मच्चाओं फज़िया हूँ और मैंने अपनी फ्रेक्टरी किसी को बेश दिया वो भी में परिशान कर अपाद तेकी विनोज जी आपसे हमारा कई बार चर्चा भी हुई है बस ये समय निकल रहा है आज हो गई ये 12 दिसंबर 31 दिसंबर को केतू की मादशा और राहू का अंतर खतम हो जाएगा ये केतू की मादशा राहू का अंतर जीवन में बहुत प्रकार के कस्ट देता है नाना प्रकार के शारिरिक मांसिक आर्थिक कस्ट देता है वो negative period अगले 15 दिन में खतम हो रहा है 31 December 2023 को केतु में राहू खतम हो जाएगा तत पश्यात में केतु की मादशा गुरू का अंतर आएगा There will be lot of positive changes December के पश्यात में अनि 2024 में बहुत चारी बिगडी वी चीजे आपको सुधर्ती वी दिखाई देंगी पक्षियों को नीमित रूप से दाना खिलाना है कवों को शुकरवार को खीर खिलानी या पनीर खिलाना है चोटी कन्याओ को कुछ न कुछ गिफ्ट देना है हरे कपड़े खुब पहने और घर में जहां आपकी पतनी खाना बनाती है खाना बनाते समय पूरब दिशा देखते वे खाना बनाए 2024 आपके जीवन के अंदर आपके कस्टों को दूर करने वाला रहेगा इसमें कते ही कोई दोराय नहीं है चलिए आपकी समस्याओं का समाधान तो करी रहे हैं और आगे की तीन राश्यों की भी बात करते हैं बात करते हैं करकराशी की करकराशी वाले हमारे दशक तकदीर कहती हैं सितारे कहते हैं क्या कहते हैं माराज कि आज किस्मत के भरोसे अपने आपको छोड़ दीजेगा लग के भरोसे अपने आपको छोड़ दीजेगा समय के भरोसे अपने आपको छोड़ दीजेगा आज जो भी होगा आपके लिए अच्छा होगा अच्छे समय का इंतिजार करना ही होगा समयधान क्या रहेगा? हनुमान मंदिर में चोला आरपन कीजेगा दिन अच्छा गुजरेगा बात करते हैं सिंग राशी की सिंग राशी वाले हमारे दशक तकदीर कहते हैं सितारे कहते हैं क्या कहते है माराज कि आज दिल की बात जिवान पर ले आईएगा जो दिल में है वो आज जिवान पर लेकर आईएगा खुद को व्यक्त करने का सही समय है खुद को प्रपोस करने का सही समय है अपने दिल की बात अपने मन की बात कहने का सही समय है इसलिए क्या करे माराज दिल की बात कह डालियेगा रुकिये गामत जो मन में है बोल डालियेगा कारशेतर में जिम्मेदारियों में बदलाव हो सकता है समधान क्या रहेगा गुड़ चने का दान हन्मान मंदिर में कीजेगा दिन अच्छा गुजरेगा बात करते हैं कन्यराशी कन्यराशी वाले हमारे दशक तकदीर कहते हैं सितारे कहते हैं क्या कहते हैं माराज, दिखावे की दुनिया से बचना होगा, और क्या कहते हैं माराज, हर वो चीज जो बाहर से सुन्दर दिखती हो, वो वास्तों में सुन्दर हो, ये कोई जरूरी नहीं है, हर वो चीज जो बाहर से सुन्दर दिखती हो, वो वास्तों में सुन्दर हो, ये जरूरी नहीं है, तो क्या करें माराज, दिखावे से बचिएगा, हम सुबह सुबह मेक अप लगा के वैटते हैं, थोड़ी देर में जब मेक अप उतरता है, तो अपनी असलियत सामने आती कि हम काले हैं या गोरे हैं, लेकिन मेक अप लगाते ही गोरे बच्गाते हैं, असलियत से कभी जी नहीं चुराना चाहिए, समधान, अनार के फौल का दान कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा. कहां से आगे बढ़ सकते हैं, क्या गेन कर सकते हैं, ये संभावना देखने का प्रयास करो. एक काहवत है, क्या जहां चाहा, वही रहा. इसलिए हर जगे पॉसिबिलिटी ढूंडा करो, अपने केरियर को आगे बढ़ाने के लिए, अपने जीवन को अच्छा बनाने के लिए, फानेशल पोजिशन को अच्छा बनाने के लिए. क्योंकि सकारत मकसोस से आप अपनी दिशा को बदल सकते हैं, दिन को खुशनुमा बना सकते हैं, आपकी सोच ही आपको आगे बढ़ाएगी, और आपकी सोच ही आपको पीछे ले जाएगी, इसलिए बी पॉसिटिव टूडे, समरान बजरंग बान का पाठ कीजेगा, दिन रशिक राशी की, रशिक राशी वाले हमारे दर्शक, सितारे कहते हैं, तकदीर कहती है, क्या कहते हैं मायराज, आज मैनत से ही सारे काम पूर्ण होंगे, और जब आप मैनत करोगे, तो काम पूरे होनी की प्रसंता भी आपको मैसूस होगी, सेहत का विशेश तोर पे ध्या धनुराशी की धनुराशी वाले हवारे दशक तक्दीर कहती है सितारे कहते हैं क्या कहते हैं माराज आज जो भी बोले confident होकर बोले जो भी बोले confident होके बोले क्योंकि आपके शब्ध ही आज आपको आगे भड़ाएंगे इसलिए जो बोले confident होकर बोले और आज की शाम मांगले कारों में बीतेगी समयधान क्या रहेगा सुन्दरकांट का पाठ कीजिएगा दिन अच्छा कुछरेगा कुछ कॉलर हमारे साथ में जुड़ेवे हैं प्रमोजीब जैसलमेर से पूछी आपका क्या प्रशन है प्रणाम गुरुदेव जी खुश रहे जन तेरा फरवरी 1968 जी जॉब में नेक्स्ट प्रमोशन कब होने की समभावना है समय क्या है सुभे 11 बज़े देखिए प्रमोजी जहां तक आपकी जनमकुली का सवाल है और आपका प्रशन है कि नेक्स्ट प्रमोशन कब होगा चंद्रमा की माहदशा आपको चल रही है और चंद्रमा की माहदशा में भी बुद्ध का अंतर है ये चार जनवरी को ये खतम होता है आपका पीरिड वैसे आपके चंदरमा की माधशा अच्छी है लेकिन चंदरमा की माधशा और बुद्ध का अंतर कोई उतना शुब परिणाम नहीं देती है जितना आप डिजर करते हो तो हमें लगता है कि आपका जो नेक्स्ट प्रमोशन होने का समय है वो आठ मार्च के पश्यात में शिरू हो जाता है मार्च से माई के बीच में आपको अगला प्रमोशन मिल सकता है कुनली आपकी अच्छी है और राहू मंगल शनी की एक युती है वो भी 12 भाव में जुवा 60 लाटरी शेर मार्केट का काम किसी की जमानत किसी की गारंटी इन सब चीजों से दूर रहेगा वेर्थ के अपमान अप्यर से दूर रहेगा यदि आप किसी इस तरह की गौर्मेंट डिलिंग में है जहां पैसों का लेंदेन होता है तो आपको रिश्वत आदी से बचना हो शनी मंगल की भी शांती विधिवत रूप से करवा लीजेगा अगले वश आपको प्रमोशन मिल रहा है इसमें कोई दूराई नहीं है चलिए आगे बढ़ते हैं बाकी बच्ची भी तीन राश्यों के बारे में बात कर लेते हैं मकर राशी मकर राशी वाले हमारे दशक तक की जैसी सोच उसकी वैसी वानी इसलिए कोई भी बात दिल पर मत लीजेगा नोकरी विजनस में दिन ठीक ठाक गुजरेगा समधान गुड का सेवन करके घर से निकलेगा दिन अच्छा गुजरेगा बात करते हैं कुमराशी की कुमराशी वाले हमारे दशक तक्दीर कहती है सितारे कहते हैं क्या कहते हैं महराशी कि आज सरल काम भी कठिंता से बनते वे नजर आएंगे महत्मून कारे आज टालने का प्रयास कीजिएगा और कुरोध करने से बचिएगा समधान मीठी जलेबी गरी बच्चों को खिलाइगा दिन अच्छा गुजरेगा अंतिम राशी मीन राशी मीन राशी वाले हमारे दर्शक तकदीर कहते हैं सितारे कहते हैं आज मन में प्रसंता रखते वे सब काम कीजिएगा खुशी खुशी काम कीजिएगा वर्किंग सेक्टर में दिन अच्छा खासा गुजरेगा बुजर्गों की सेहत का विशेश कियेगा, समधान क्या रहेगा, बंदरों को केले खिलाएगा, किसको बंदरों को केले खिलाकर दिन की शुरुरात कीजिएगा, दिन अच्छा gua गुजरेगा, चले राश्यों के कर्मफाल के बाराद जल्दी से जान लेते माता और बेहनों के रसोई से जुड़े गुर्लक टिप्स के बारे में तो क्या कहता है आज का रसोई घर से जुड़ा गुर्लक टिप्स आज रसोई घर में गवमुत्र का चड़काव कीजिएगा अपने रसोई घर के अंदर गवमुत्र का चड़काव कीजिएगा देशी घी के रोट आज बनाईएगा और रोट के उपर शुद्ध देशी घी और बूरा रखियेगा घर में हन्मान जी माराज के भोग लगाईएगा और भोग के पशाद घर के सवी सदस्यों को प्रसाद के रूप में भोजन की एक थाली प्रशाद के रूप में सब को खिलाईएगा और अपंग विक्ति को भी आज भोजन की एक थाली अवश्य खिलाईएगा क्या होगा रहेगी घर में सुक्षान्ति सम्रद्धी हाई जानते हैं आज का गुडलक टिप्स दोस्तों क्या आप आपकी लाइफ के सबसे खराब दौर में से गुजर रहें क्या आपको लगता है कि कस्र, रोग, शोक, दुख आपके पीछे पड़े हैं यदि हाँ तो आज का गुडलक टिप्स है आपके काम का क्या करना है लिख लीजे समझ लीजे आज देवपित्र एक कारे अमावस्या की दिन सरसों के तेल में गेहों के आटे और पुराने गुड़ से मीठे पूवे तयार कीजेगा एक पतल पर मीठे पूवे आग के पुष्प और थोड़ा सा सिंदूर रग दीजेगा एक आटे का दीपक बनाईएगा सरसों का तेल भरिएगा दीपक को पतल में रखिएगा सारा समान लेकर आज अमावस्या की रात में चोराहे पर चले जाएगा पतल पर रखा दीपक प्रजलित कीजिएगा और बोलिएगा हे मेरे दुर्भागे, हे मेरे सारे शारिरिक, आर्थिक, मांसिक कस्ट, हे मेरे सारे रोग, शोक, आज मैं तुझे यहीं पर छोड़ के जा रहा हूँ, क्रपा करके मेरा पीछा मत करना, जैसे मैंने तुझे छोड़ा है, अब तू भी मुझे छोड़ देना, ऐसा कहकर चुरा हर काम में आपका भाग तेजी से आपका साथ देने लगेगा तो आज के लाइव एपिसोड में बस इतना ही कल नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे मुझे दीजे जाजा तब तक खुश है अपने खियाल रिखिए जैशी किशना जैमाता की जैशी हरी देखते रहिए आपका पसंदिदा न्यूस चैनल फॉस्ट इन्या न्यूस चैनल राजस्तान